You are watching Bitbns News.
Hello and नमस्कार। अभी मार्केट पूरी तरह से वोलेटाइल है, इसलिए यूजर्स के लिए ये जानना महत्वपूर्ण है कि Crypto की दुनिया में क्या हो रहा है, Crypto से जुड़ी क्या खबर है। तो ये सुनिश्चित करें कि आप रोजाना Crypto समाचार देखें और अपने आप को updated रखें। आज की हेडलाइन, Ethereum मर्ज की तारीख काउंटडाउन गूगल पर लाइव हो जाती है। वेलों ने रातों रात 600 बिलियन शीप खरीदे क्योंकि वेल होल्डर्स की संख्या ऑल टाइम हाई पर पहुंच गई। MicroStrategy 500 million dollar stock sale को Bitcoin में रीइन्वेस्ट करेगा, SEC filing. Ford Motor virtual कारों के लिए ट्रेडमार्क के साथ मेटावर्स के लिए तैयार है। चीन एनएफटी के माध्यम से कॉपीराइट ब्रीच पर नकेल कसेगी। Theta Labs हॉलीवुड के young CEO Metachain Advisory Council में शामिल हुए। एवलांच मूल टोकन एवैक्स एफटीएक्स जापान पर लिस्टेड है। वीजीएक्स परेशान वॉयजर प्लेटफॉर्म का नेटिव Crypto पिछले 24 घंटों में 44% बढ़ा। बोल्ट ने 1.5 बिलियन डॉलर के वायर सौदे से बैकआउट किया। एक्सियोस एम्बर ग्रुप ने कर्मचारियों में 10% की कटौती की। Wedge pattern breakout ape coin को 10% की छलांग के लिए सेट कर सकता है। luna 192.92% ऊपर, बीटीसी 4.96% ऊपर, टेरा आज का सिक्का है। दुनिया के सबसे बड़े सर्च इंजन गूगल पर Ethereum मर्ज के लिए काउंटडाउन टाइमर बना दिया गया है। Ethereum के प्रति उत्साही अब सटीक तारीख का ट्रैक कर सकते हैं। जब वह गूगल पर Ethereum मर्ज खोजते हैं तो मर्ज के लाइव होने की उम्मीद है। वॉलेट ट्रैकर वेल स्टेटस द्वारा साझा किए गए आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में Ethereum पर सबसे बड़े वेल ने लगभग 8 मिलियन डॉलर मूल्य का शीब लगभग 600 बिलियन Shiba Inu प्राप्त किया है। MicroStrategy के लिए डिप खरीदना आवश्यक है क्योंकि कंपनी का लगभग 129,699 बीटीसी का रिजर्व वर्तमान में 1 बिलियन डॉलर से अधिक का कुल मूल्य नुकसान झेल रहा है। Securities and Exchange Commission filing से पता चलता है कि MicroStrategy सबसे बड़ा इंस्टीट्यूशनल Bitcoin खरीदार ने दो एजेंटों Cowen and Company and BTIG के साथ एक समझौता किया है जो अपने कुल क्लास ए को 500 मिलियन डॉलर के सामान्य स्टॉक को बेचने के लिए है। फोर्ड मोटर एक विश्व प्रसिद्ध यूएस कार निर्माता फंजिबल टोकन और मेटावर्स की ओर बढ़ रहा है क्योंकि यह US patent and trade office के साथ अपने अमेरिकी कार ब्रांडों के लिए 19 ट्रेडमार्क एप्लीकेशंस के लिए फाइल करता है। चीन में अधिकारी अन्य लोगों के कला के कार्यों के आधार पर डिजिटल कलेक्टेबल के रचनाकारों के पीछे जा रहे हैं जिनका उपयोग को ऑथराइज नहीं किया गया था। कई विभागों की भागीदारी के साथ ऑनलाइन कॉपीराइट ब्रीच और पायरेसी से निपटने के लिए सरकार का आक्रामक कदम एक अभियान का हिस्सा है। Theta Labs ने घोषणा की है कि यंग हॉलीवुड के सीईओ आरजे विलियम्स थीटा की मेटाचेन एडवाइजरी काउंसिल में शामिल हो गए हैं। आरजे मार्गदर्शन करेगा कि मीडिया कंपनी अपने सबसे महत्वपूर्ण लाभ के लिए ब्लॉकचेन तकनीक का उपयोग कैसे कर सकती हैं क्योंकि वह थीटा मेटाचेन पर विकसित करना शुरू करते हैं जिसमें फ्यूज, ट्रू वीआरएस और बहुत कुछ शामिल है। एफटीएक्स जापान पर अवाक्स बाजार इस सप्ताह लाइव हो गया। करेंसी पेयरिंग अवाक्स जेपीवाई और अवाक्स यूएसडी और अवाक्स परपेचुअल फ्यूचर्स अब जापान में ग्राहकों के लिए उपलब्ध है। अवाक्स अवलांच नेटवर्क का मूल टोकन एफटीएक्स जापान की इसके लिए व्यापार करने की इच्छा के कारण वर्ल्ड वाइड मार्केट में अवलांच के बारे में जागरूकता बढ़ा रहा है। वॉयजर क्रिप्टो एक्सचेंज प्लेटफॉर्म जिसने जुलाई में दिवालिया घोषित किया था, क्रिप्टो स्पेस में एक ताकत हुआ करता था। वीजीएक्स टोकन ने 2021 में कुछ जनरल स्पाइक का प्रदर्शन किया, लेकिन 2022 में क्रिप्टो मंदी से बुरी तरह से समाप्त हो गया, जिसके कारण यह दिवालिया हो गया।